हेलो गाइज, आज का फैक्ट गर्ल्स के ऊपर। गाइज आप लोग देखे होंगे कि जितने भी मूवीज़ में दिखाया जाता है कि जितना भी एयरवेज होती हैं, एरोप्लेन्स होती हैं, उसमें गर्ल्स स्टाफ देखने को मिलता है, है ना। तो उसमें गर्ल्स स्टाफ ही क्यों, बॉयज़ स्टाफ को क्यों नहीं रखा जाता है? तो आज का फैक्ट हम लोगों का यही है। तो गाइज एक्चुअल में अगर मैं इसका आंसर एक वर्ड में दूं तो इसका आंसर यह है कि गर्ल्स जो होती हैं वो एक्चुअल में पेट्रोल बचाती हैं। तो गाइज आप लोग ऑफकोर्स सोच रहे होंगे कि यार गर्ल्स जो हवा पहलवान होती है वो एक्चुअल में पेट्रोल कैसे बचा सकती हैं। तो गाइज अगर आप लोग ऐसा सोच रहे हो तो आप लोग बिल्कुल सही सोच रहे हो। एक्चुअल में गर्ल्स की इसी हवा पहलवानी के वजह से ही वो लोगों को एयरवेज में गर्ल्स स्टाफ के रूप में रखा जाता है। तो गाइज इसे समझने के लिए हम लोग एक एग्जाम्पल लेते हैं। सपोज कीजिए कि अगर आपकी मम्मी अगर आपको बोली कि बेटा थोड़ा मार्केट जाओ पैदल और एक के जी सब्जी लेकर के आओ, तो आप लोग सपोज किया कि ले आए, है ना। अब आप अगले बार आपकी मम्मी यही बोली कि बेटा मार्केट जाओ और पचास के जी है ना भरा हुआ होना चाहिए चावल का बोरा उठा करके लाओ पैदल, ठीक है। तो आप लोग लेते आओगे सपोज किया, ठीक है। तो आप लोग ये दोनों एग्जाम्पल से क्या समझे? तो गाइज आप लोग यह समझ चुके होंगे कि पहले बार जब आप लोग सब्जी लेने गए होंगे तो वो तो वेट में कम होगा, तो आप लोग इजीली लेकर के आ गए होंगे, है ना। लेकिन दूसरी बार जब चावल लेने गए होंगे तो उसमें आप लोगों का हालत ख़राब हो गया होगा और आप लोगों का एनर्जी लॉस भी बहुत ज़्यादा हुआ होगा, है ना, और भूख भी ज़्यादा लगेगा। तो गाइज इस दोनों एग्जाम्पल से हम लोग इतना तो समझ गए कि कम जब लोड होता है तो एनर्जी का लॉस कम होता है और भूख कम लगता है, और अगर लोड ज़्यादा होगा, है ना, ज़्यादा लोड अगर कोई इंसान ढोता है तो होगा क्या कि उसको एनर्जी लॉस तो ज़्यादा होगा ही होगा, साथ ही साथ भूख भी ज़्यादा लगेगा। तो गाइज इससे हम लोग यह समझ सकते हैं। और एरोप्लेन जो होती है एक जगह से जब दूसरे जगह शिफ्ट करती है तो उस पर कितना पेट्रोल लगेगा वो डिपेंड करता है बॉडी का वेट, है ना, जितना एरोप्लेन का ओवरऑल बॉडी का वेट है उस पर डिपेंड करेगा। अगर ओवरऑल बॉडी का वेट ज़्यादा होगा तो ज़्यादा ईंधन लगेगा, it means petrol ज़्यादा लगेगा, और अगर बॉडी का वेट कम होगा तो पेट्रोल कम लगेगा। ये तो समझ में आ गया। तो गाइज इसमें फैक्ट से क्या ताल्लुकात है, है ना, गर्ल्स से क्या ताल्लुकात है? तो गाइज ताल्लुकात है, चलिए समझते हैं। एक्चुअल में साइंटिफिकली ये देखा गया है कि गर्ल्स का जो बॉडी वेट होता है वो बॉयज़ के तुलना में कम होता है ना, बॉयज़ के कॉम्परेटिवली कम होता है, इसलिए वो लोगों को ladies staff के रूप में, है ना, एयरवेज में रखा जाता है ताकि वो लोग पेट्रोल बचा पाए। जब बॉडी का वेट कम होगा तो पेट्रोल भी कम लगेगा, है ना। तो गाइज आप लोगों के मन में यह भी सवाल उठ रहा होगा कि चलिए मान लिया कि वो लोग पेट्रोल बचाती है, तो कॉम्परेटिवली बॉयज़ और गर्ल्स में ज़्यादा वेट का तो डिफरेंस नहीं होना चाहिए, तो उसमें कितना पेट्रोल बचाती होगी?
तो गाइज ये भी सवाल बहुत ही अच्छा है, तो चलिए मैं इसे अच्छे से समझाता हूँ। तो गाइज ये कहावत शायद आप लोग भूल गए हो कि बूंद बूंद से ही घड़ा भरता है, है ना। तो जब अगर बहुत सारा एयरवेज को अगर हम लोग देखें, है ना, और वन ईयर का अगर पूरा ओवरऑल अगर देखें कि कितना ईंधन बचता है, तो गाइज एक करोड़ से दो करोड़ तक का पेट्रोल बचाया जाता है। तो गर्ल्स लोग वाकई में जो है पेट्रोल बचाने में कामयाब हुई है, है ना, इसलिए गर्ल्स लोगों को ladies staff के रूप में रखा जाता है। लेकिन गाइज आप लोग यह भी सोच रहे होंगे कि चलो भाई मान तो लिया कि गर्ल्स लोग पेट्रोल बचाती है, अगर पायलट के जगह में गर्ल्स लोग को ले लिया जाए तब तो वो लोग और भी ज़्यादा पेट्रोल बचेगा, तो पायलट के जगह में गर्ल्स को क्यों नहीं रिप्लेस कर दिया जाता है? तो गाइज इसका सवाल तो आप लोग, इस सवाल का जवाब तो आप लोग बहुत ही अच्छे तरीके से जानते होंगे। आप लोग ध्यान दिए होंगे, है ना, गर्ल्स लोग जब साइकिलवा चलाती है तब वो करती क्या है, है ना, आगे ध्यान नहीं रहता है, है ना, हमेशा देखिएगा वो लोग पैर पे ध्यान देगी और किसी को ठोक देगी, है ना, और उसके बाद वो क्या बोलेगी, उफ ब्रेक मारना तो भूल ही गई, है ना, और सॉरी बोल करके निकल जाएगी। तो गाइज़ क्या आप लोगों को लगता है कि गर्ल्स जो है पायलट बन पाएगी? गाइज़ एक्चुअल में मजाक कर रहा था, गर्ल्स भी एक्चुअल में बहुत ही सक्सेस हुई है, है ना, और सक्सेस की ओर जा भी रही है। तो ये एक्चुअल में मजाक था, है ना, ये ऐसा कोई फैक्ट नहीं है। एक्चुअल में गर्ल्स लोग भी जो है वो पायलट बन सकती है। तो गाइज़ कैसा लगा ये वीडियो कमेंट करके बताइएगा, और भी ऐसा ही अमेजिंग फैक्ट जानने के लिए हमारे साथ बने रहें। Thank you.